हलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका ची गुरुची में, मेरा नाम वर्षा है और आज मैं आपके लिए एक और इन्फोमेशनल वीडियो निकार किया गली हूँ जैसा कि हम सब जानते हैं देश भर में बहुत सारे बच्चे UPSC Civil Services Examination की प्रपरेशन कर रहे हैं और ये बच्चे जी जान से एक्जामिनेशन की प्रपरेशन कर रहे हैं तो आज हम सबसे पहले UPSC Civil Services Examination जिसे हम IAS Examination के बारे इतनाम सी भी जानते हैं उसके बारे में पहले हम थोड़ा सजानेंगे फिर हम वीडियो में आगी बढ़ेंगे UPSC Civil Services के Examination जो आते हैं वो दो पार्ट्स में होते हैं Examination इसके बाद Interview अलग होता है यानि Total 3 Stages होती है इसके Examination की Number 1 पर आता है Prelims, Number 2 पर आता है Mains और Number 3 पर आता है Interview अब Prelims के बाद करें तो Prelims में आपका PEPER आता है Objective Paper इसके बाद Mains जो होता है वह आपका Subjective होता है Prelims में आपके 2 PEPER आते हैं GS का PEPER, CSAT का PEPER जो की Objective होता है इसके बाद Mains PEPER होता है, Mains में आपके काफी सारे exams होते हैं हाँ, Optional Subject के पेपर होते हैं, आपके GS के पेपर होते हैं, आपके Qualifying Nature बाले पेपर होते हैं, Language पेपर होते हैं, इसके बाद आता है अगर आप Question में बिलकुल शौर हैं, तब भी उस Question को आप चौर्म कीजिए, उस Question को Attempt कीजिए, अदरवाइस, Negative Marking से, 0.1 Negative Marking से भी आपके Ranking में काफी असर पड़ता है, लखो रैंकिंग में असर पड़ता है, तो इस चीज़ का फ्लीज ध्यां दीजिए, Negative Marking में बिलकुल मत पड़ी है, तोस्तो आज में आपके लिए UP के एक और बहुत ही फेमस शहर में आ गई हूँ, आपने ये नाम जरूर सुना होगा, बरेली, बरेली में बहुत सारे बच्चे, UPSC Civil Services की प्रप्रेशन कर रहे हैं, तो आज हम बात करने वाले हैं बरेली की, तो अगर आप भी बरेली में UPSC Civil Services की प्रप्रेशन कर रहे हैं, तो इस वीडियो को लास्ट पक ज़रूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो की कुछ मिनट आपको बहुत ही ज़ादा इंफोमेशन प्रवाइड कर सकते हैं, और इंफोमेशन हमेशा लेनी चाहिए, जे नॉलेज का मौका कभी मेरी जोड़ना चाहिए, तो चलिए बढ़ते हैं आपे, तो दोस्तों हम अरड़ी एक वीडियो अप्लोड कर चुके हैं, जहां हमने हर इंस्टिट्यूट जो टॉ तो उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौचूद है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, जहां रैंकिंग वाइस हर इंस्टिट्यूट के बारे में आपको एक ही वीडियो में पता दुचाएगा, इसके अलावा हर इंस्टिट्यूट के बारे में इंडिविज्वल वीडियो जहां इन डीटेल इंफोमेशन पहुंचू है, इंफोमेशन बताई गई हैं, आपको उस इंस्ट्यूट के पाले में वो वीडियो भी हम अप्लोड कर चुके हैं, आप उन वीडियो को भी हमारे चैनल पर वज़िप कर सकते हैं, इससे पहले आप आपके लिस्ट डेख सकते हैं, इंग वाईस कौन सी रांक पर कौन सा इंस्ट्यूट है, हम वो वीडियो आपके चामने, हम वो लिंक आपके सामने रिखा सकते हैं, वो लिस्ट, उस लिस्ट में कौन सी रांक पर कौन सा इंस्ट्यूट है, आप ये देख सकते हैं, दोस्तो कि हर फेमस institute का होता है इनका भी study material आपको course के साथ ही provide किया जाएगा और सर्फ इतना ही नहीं इनके study material के अलावा important topics के आपको अलग से notes पिये जाते हैं जहां tips and tricks के basis पर कैसे आप shortcut में जंदी से जंदी किसी भी question को solve कर सकते हैं उसकी proper tricks आपको दी जाती हैं उस में step by step आपको notes provide किये जाते हैं यह institute आपको बहुत ही unique way में बढ़ाता है बहुत ही अच्छे way में बढ़ाता है इनके अलावा इनकी जो faculties है वो बहुत ही ज्यादा experienced है और बहुत ही जादा expert faculties हैं की इसके बात में यह faculties आपके doubt session regular basis पर लेती है यानि जब भी आपको कोई भी doubt है किसी भी subject में तो वो timely clear करिया जाता है आपका ताकि आप अपने preparation को आगे लेकर के जा सके तो यह institute आपको हर वे में help करता है आपके exam को qualify करने के लिए interview के लिए personality development की classes भी यहाँ पर दी जाती है और इनका fee structure भी बाकियों के मगाबले काफी जादा nominal है इनके details आपके सामने screen पर मौज है तो thank you so much तोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को please please like कीजिए share कीजिए हमारे चानल को subscribe कीजिए और bell बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए कि हम लोग बहुत जादा महनत करके आपके लिए यह वीडियो लेकर के आती है मिलती हूँ अपने अग झाल झाल